अस्सलाम वालेकुम, I am Miss Iram Zahra from KGLO. Students, today we will read GK questions. आज हम जीके के क्वेश्चन रिवाइज करेंगे। ये सारे क्वेश्चन आप लोगों ने पहले से किए हुए हैं, लेकिन मैं आज इनको रिवाइज़ करवाऊंगी। और हम क्लास में भी डेली या एक दिन छोड़कर हम एक एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। एक दिन इस इंग्लिश का करते हैं, यानी एक दिन जीके का होता है और एक दिन इस्लामियात का होता है। तो आज हम जीके के क्वेश्चन रिवाइज़ करेंगे। सबसे पहले question number one is, is summer hot or cold? Is summer hot or cold? Answer is summer is hot. Question number two, is winter hot or cold? The answer is winter is cold. सर्दियाँ जो हैं वो ठंडी होती हैं। विंटर is cold, यानी सर्दियों में जो है वो हम ठंडे कपड़े पहनते हैं या सर्द होती है सर्दियाँ। Question number three, in which season we wear warm cloth? The answer is in winter. और हम वार्म क्लॉथ कब पहनते हैं? सर्दियों में, in winter. Question number four, in which season we wear light cloth? अब लाइट क्लोथ हम कब पहनते हैं? The answer is in summer. Question number five, in which month do the leaves start falling? The answer is in October. Question number six, in which month new leaves and flowers blooming? The answer is in March. आपको पता है कि मार्च के मौसम, मार्च के मंथ में ये फ्लावर्स जो है वो ब्लूम करते हैं, खिलते हैं न्यू फ्लावर्स, क्योंकि ये बाहर का मौसम होता है। Question number seven, what do you say when you have to seek someone attention? Answer is please excuse me. Question number eight, what do you say if you want to have a way? The answer is please get aside. Please get aside. And question number nine, which is the biggest animal on land? The answer is elephant. Land का हमारा बिगेस्ट एनिमल कौन सा है? Elephant. The question number ten, which is the biggest sea animal? तो सी एनिमल हमारा कौन सा है biggest? The answer is whale. Okay students, अब ये क्वेश्चन हमने रिवाइज कर लिए हैं। आपने इनको अच्छी तरीके से लर्न करना है, याद करना है, ताकि आपको अच्छे तरीके से ये लर्न हो जाएं और आप पेपर में अच्छा अच्छा टीचर को सुना सकें। ओके, अब हम अपना इस्लामियात के क्वेश्चंस को रिवाइज़ करते हैं। तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है सूरतुल कौसर याद करें, यानी आपने सूरतुल कौसर को याद करना है। और सूरतुल कौसर कौन सी सूरत होती है? इन्ना ताइना कल कौसर। ये सबसे छोटी सूरत होती है और ये सबको इजीली याद भी हो जाती है। और ये भी क्वेश्चन आपने पहले से ये किए हुए हैं, अब हम दोबारा से इसको रिवाइज़ करेंगे। तो आपने सूरतुल कौसर याद करनी है। क्वेश्चन नंबर टू में इल्म हासिल करने की दुआ याद करें।
इल्म हासिल करने की दुआ भी सबको पता है, रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो इल्म हासिल करने की दुआ आपने याद करनी है। और क्वेश्चन नंबर थ्री में है खाना खाने की दुआ याद करें। तो खाना खाने की दुआ कौन सी है? बिस्मिल्लाही व अला बरकतिल्ला। तो खाना खाने से पहले हमें ये दुआ पढ़नी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी दुआ है और इसके अलावा बिस्मिल्लाही व अला बरकतिल्ला भी दुआ है जो आपने याद करनी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान पाक की कुल कितनी सूरतें हैं? तो कुरान पाक की कुल कितनी सूरतें हैं? आंसर है 114। इसी तरह कुरान पाक की सबसे पहली सूरत का नाम क्या है? सूरतुल फ़ातिहा। सूरतुल फ़ातिहा हम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन जो सूरत है उसको हम कहते हैं। इसके बाद है कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम बताएं। जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया था सूरतुल कौसर जो है वो कुरान पाक की छोटी सूरत है, तो आपको पता होना चाहिए इसका जवाब है सूरतुल कौसर, यानी जो आप पढ़ते हैं इन्ना अताइना कल कौसर, वो वाली सूरत जो है वो सबसे छोटी सूरत है। इसके बाद है कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत का नाम बताएं। तो सूरतुल बकरा जो है वो कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत है। इसके बाद ला नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या करना ज़रूरी है? तो इसका जवाब है वज़ू करना। कुरान कुरान पाक पढ़ने से पहले हमें क्या करना चाहिए? वज़ू करना चाहिए। उसके बाद है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? तो उनके वालिद का नाम है, आंसर is हज़रत अब्दुल्ला। वालिद का नाम क्या है? हज़रत अब्दुल्ला। और लास्ट हमारा क्वेश्चन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का क्या नाम है? तो उनका नाम था हज़रत बीबी आमना। इसका जवाब है हज़रत बीबी आमना। अब आपने इन सवालों को बहुत अच्छे तरीके से याद करना है ताकि जब आपके एग्ज़ाम्स हों, हम पेपर लें, तो उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से ये याद हों। ओके, thank you. उम्मीद है कि समझ आ गई होगी। अल्लाह हाफिज़।